Hello viewers, welcome back on my YouTube channel blissedu learning by Nisha. आज हम इस वीडियो में इकोनॉमिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं, जैसे KVS, NVS, DSSSB, UGC NET, Assistant professor, UP TGT, PGT या फिर कोई और स्टेट एग्जाम जहां से आपसे इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल एंड हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में हम इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस करेंगे, साथ में एक्सप्लेनेशन के साथ समझेंगे एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से आपसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी हम यहाँ पर समझने वाले हैं। एक एक क्वेश्चंस में से कैसे तमाम क्वेश्चन आपसे एग्जाम में घुमा फिरा के पूछे जाते हैं वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली सभी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, who designed Indian rupee symbol. आप लोगों ने इंडियन रुपी सिंबल देखा है, ठीक है। तो इस इंडियन रुपी सिंबल को किसने डिजाइन किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नेट के एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो हमारे इंडियन रुपी सिंबल को डिजाइन किया था, उनका नाम था उदय कुमार, ठीक है। आपको नाम याद रखना है, उदय कुमार थे जिन्होंने इस इंडियन रुपी सिंबल को डिजाइन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से आता है कि इस इंडियन रुपी सिंबल को जो डिजाइन किया गया था, ये इंडियन रुपी सिंबल कौन से दो स्क्रिप्ट से मिलकर बनता है? तो हमारा जो इंडियन रुपी सिंबल है ये दो स्क्रिप्ट से मिलकर बनता है, देवनागरी, देवनागरी से आर आ गया, एंड रोमन स्क्रिप्ट जहाँ से दो पैरेलल लाइंस है, यानी रोमन में जो आर लिखते हैं वो दो पैरेलल लाइंस के फॉर्म में लिखते हैं, तो वहाँ से जो है क्या करा गया है, इसको डिराइव किया गया है। तो हमारा इंडियन रुपी सिंबल जो है वो दो स्क्रिप्ट से मिलकर बना है, देवनागरी एंड रोमन, याद रखना। एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस इंडियन रुपी सिंबल को डिजाइन करने के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑफिशियली इसको कब अडॉप्ट किया, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस सिंबल को अडॉप्ट किया 15 जुलाई 2010, यानी 15 जुलाई 2010 को इसको ऑफिशियली इंडिया में अडॉप्ट कर लिया गया बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में यहाँ से ये तीन क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। Next question is who develop human development index. आपने इसके बारे में बहुत सुना होगा, इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, इस इंडेक्स को किसने डेवलप किया था, यानी पहली बार इस इंडेक्स को किसने तैयार किया था? तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इस इंडेक्स को पहली बार तैयार किया था पाकिस्तान के इकोनॉमिस्ट थे जिनका नाम था महबूब उल हक। एक पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट थे जिनका नाम था महबूब उल हक, उन्होंने इस HDI index को डेवलप किया, ठीक है। एंड ये कब बनाया गया, कब तैयार किया उन्होंने? 1990 में, 1990 में पहली बार महबूब उल हक द्वारा इस HDI index को तैयार किया गया। एंड उसके बाद से हर साल एवरी ईयर इस इंडेक्स को जो यूज़ कर रहा है वो कौन कर रहा है? UNDP। याद रखना, इस इंडेक्स को तैयार किया था पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट महबूब उल हक ने, बट एवरी ईयर कंट्रीज के डेवलपमेंट को चेक करने के लिए हर साल इस इंडेक्स का एक्चुअल में यूज़ कौन करता है? UNDP।
UNDP क्या है? United nation development programme. आपसे कई बार UNDP की फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो UNDP की फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है, United Nation Development Programme. UNDP हर साल जो है इस इंडेक्स को निकालता है और इस इंडेक्स के बेसिस पे वो कंट्रीज़ की परफॉर्मेंस को एसेस करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से कि टोटल कितनी कंट्रीज़ हैं जो HDI के अंदर पार्टिसिपेट करती है, यानी टोटल कितनी कंट्रीज़ का HDI rank निकाला जाता है। तो अभी करंट की मैं बात करें तो टोटल 189 कंट्रीज़, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, टोटल 189 कंट्रीज़ है जिनका HDI rank निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है कि इंडिया की अभी फिलहाल, अभी 2022 चल रहा है, इंडिया की 2022 की HDI rank क्या है, यानी 2022 में इंडिया HDI में कैसा परफॉर्म करता है। तो 2022 की इंडिया की HDI rank है 131, यानी टोटल 189 कंट्रीज में से इंडिया की जो रैंक है वो है 131। नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं से पूछता है कि सबसे टॉप मोस्ट कंट्री कौन है, यानी सबसे अच्छी कंट्री कौन है जिसका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत अच्छा है। तो बहुत सालों से यानी बहुत समय से इसमें जो अपनी पोजीशन बना के रखी हुई है जिस कंट्री ने, वो है नॉर्वे, यानी नंबर 1 पे चल रहा है आपका नॉर्वे। एंड इंडिया की रैंक कितनी है? 131। कितनी कंट्रीज में से? आउट ऑफ 189। यहीं से क्वेश्चन पूछ लेता है, जब HDI rank निकाली जाती है ना, उसी तरीके से HDI की स्केलिंग की जाती है, और ये जो स्केलिंग यहाँ पे 0 से 1 के बीच में की जाती है, यानी जैसे रैंक होती है वैसे ही स्केलिंग की जाती है, उसका जो स्केल पैरामीटर होता है वो 0 से 1 के बीच में होता है। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि HDI scale India का क्या है, तो इसकी एक्चुअल वैल्यू है 0.645। इंडिया का HDI scale है 0.645। इस वजह से इंडिया एक मिडल HDI country के अंदर आती है, यानी इंडिया का जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो मिडल कैटेगरी में आता है। जबकि अगर मैं चाइना की बात करूँ तो चाइना का जो HDI है वो वेरी हाई, यानी चाइना का HDI जो वो हाई HDI के अंदर काउंट होता है। इसी तरीके से क्वेश्चन जो है वो 12th का बेसिस का क्वेश्चन है, बट बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि चाइना, इंडिया एंड पाकिस्तान, इन तीनों कंट्रीज़ में से किसका HDI सबसे अच्छा होगा। तो देखिए इन तीनों में से सबसे अच्छा, जो सबसे ज़्यादा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स अच्छा है वो है चाइना का, और चाइना के बाद है इंडिया का, और सबसे कम इन तीनों में से जो HDI rank है वो किस, जो सबसे कम, जो सबसे पिछड़ा हुआ इन तीनों में से HDI के टर्म में है वो है पाकिस्तान। यानी सबसे अच्छा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है तीनों कंट्रीज में से चाइना का है, दूसरे नंबर पे इंडिया का है, और सबसे लास्ट में जो यहाँ पर आता है वो है पाकिस्तान का। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, इस ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड है, यानी इसमें क्या क्या चीज़ें काउंट होती है, HDI index जो है वो कौन कौन से कंपोजिट इंडेक्स से मिलकर बना है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में तीन चीज़ें आती है, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, KVS के एग्जाम में, नवोदय के एग्जाम में। तो पहला HDI index का पहला कॉम्पोनेंट है आपका लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ।
ठीक है, तो HDI rank का जो अब हम HDI निकालते हैं, इसका पहला कंपोनेंट क्या है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, यानी ऑन एन एवरेज उस कंट्री के लोग कितने नंबर ऑफ ईयर्स तक सर्वाइव करते हैं। सेकंड है expected year of schooling and mean year of schooling, expected year of schooling and mean year of schooling. And third component यहाँ पर आ जाता है आपका gross national income, gross national income, and इसको मेजर किया जाता है बाय पर कैपिटा, पूछ लिया जाता है। तो पहला हो गया लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, दूसरा हो गया mean year of schooling and expected year of schooling, and third one हो गया gross national income which is measured by per capita. याद रखना है, इतने रेलिवेंट इंफॉर्मेशन आपको HDI से पता होनी चाहिए जो बहुत बार एग्जाम में पूछी गई और बार बार पूछी जाती है, क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, which sector has the largest contribution in GDP या फिर नेशनल इनकम। यानी जब हम इंडिया का GDP निकालते हैं या फिर इंडिया के नेशनल इनकम निकालते हैं तो कौन सा सेक्टर है जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है या फिर किस सेक्टर से सबसे ज़्यादा नेशनल इनकम या GDP create होता है। तो आप जानते हैं इंडिया में तीन सेक्टर है, primary sector, secondary sector and tertiary sector. तो इन तीनों सेक्टर्स में से सबसे ज़्यादा आज के टाइम पे, यानी करंट की बात हो रही है, करंट की बात रिसेंटली, ठीक है, तो करंट में सबसे ज़्यादा जो GDP या नेशनल इनकम क्रिएट हो रहा है वो हो रहा है सर्विस सेक्टर से, जिसको हम टर्शरी सेक्टर भी बोलते हैं। सर्विस सेक्टर, टर्शरी सेक्टर, जिसमें आपका बैंकिंग, इंश्योरेंस हो गया, banking, insurance, lawyer, teachers, doctors, ये सारे प्रोफेशंस, ये सारी सर्विसेज आते हैं, वो सारी आ जाएंगे टर्शरी सेक्टर में। और आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा GDP यहाँ से क्रिएट हो रहा है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा लोग कहाँ एम्प्लॉयड है, यानी किस सेक्टर में सबसे ज़्यादा लोग काम करते हैं आज के टाइम पे इंडिया में। तो आज के टाइम पर भी सबसे ज़्यादा लोग जो है वो काम करते हैं प्राइमरी सेक्टर में। याद रखना, मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट आज भी प्राइमरी सेक्टर में है, लेकिन मैक्सिमम जो GDP generate होती है वो होती है सर्विस सेक्टर, जिसको हम टर्शरी सेक्टर भी बोलते हैं। अब आपसे पूछ लेते हैं, यहाँ से आपको पता होना चाहिए, तो तीन सेक्टर्स है। प्राइमरी सेक्टर की बात करें तो प्राइमरी सेक्टर में पूछता है कि क्या क्या आता है। प्राइमरी सेक्टर में आपका एग्रीकल्चर, फार्मिंग, आपका माइनिंग हो गया, क्वेरिंग हो गया, ठीक है। यानी प्राइमरी सेक्टर का मतलब क्या है, वो सेक्टर जहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ किया जाता है, वो रिसोर्सेज जो हमें नेचर से मिले हैं और उन रिसोर्सेज का यूज़ हम अब कहाँ करते हैं, एग्रीकल्चर में, यानी हम प्राइमरी सेक्टर में कर रहे हैं। दूसरा होता है आपका सेकेंडरी सेक्टर, इसको हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी बोलते हैं या फिर इंडस्ट्री भी बोलते हैं। तो सेकेंडरी सेक्टर की बात करें, सेकेंडरी सेक्टर का मतलब क्या है, इस सेक्टर में हम उन रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं जो बेसिकली हमें प्राइमरी से मिले हुए हैं। मान लीजिए आपने प्राइमरी सेक्टर के अंदर शुगर केन ग्रो किया, प्राइमरी में आप एग्रीकल्चर यानी फार्मिंग करते हैं, आपने शुगर केन ग्रो किया, बट उस शुगर केन से जो शुगर बनेगी वो कहाँ बनेगी, वो कौन बनाएगा, वो इंडस्ट्री बनाएगी। समझ आ गया? तो यानी प्राइमरी जहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ किया जाता है, बट सेकेंडरी क्या है, जहाँ पर जो रिसोर्सेज प्राइमरी से आ रहे हैं उनका एक्चुअल में इस्तेमाल जो है वो सेकेंडरी सेक्टर में किया जाता है।
जिसमें आपका मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन, ये सब सेकेंडरी में आ जाएगा। And third one is service sector, जिसको टर्शरी सेक्टर बोलते हैं। तो जो भी गुड्स एंड जो गुड्स हमें, जो भी सर्विसेज है जो हमें विजिबल नहीं होती बट उनसे हमें बेनिफिट मिल रहा है, हम उस सर्विस को एंजॉय करें, वो आपका सर्विस सेक्टर में आ जाता है। आपका इंश्योरेंस, बैंकिंग, ट्रेड, कॉमर्स, ये सब किस में आ गया, आपका टर्शरी सेक्टर में आ गया। ठीक है, तो ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए, यहाँ से रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो आपसे एग्जाम में पूछी जाती है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है maximum number of times budget presented by which finance minister. आप जानते हैं कि बजट इंडिया में जो बजट प्रेजेंट करता है वो कौन करता है, हर साल फाइनेंस मिनिस्टर करते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि कौन सा फाइनेंस मिनिस्टर इंडिया का ऐसा है जिसने अभी तक सबसे ज़्यादा बार बजट प्रेजेंट किया है पार्लियामेंट में, तो उनका नाम है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनका नाम है मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं। इन्होंने अपनी लाइफ में यानी टोटल उन्होंने 10 बार, यानी जब तक वो अपने उस टेन्योर को एंजॉय कर रहे थे, अलग अलग टाइम पे वो फाइनेंस मिनिस्टर बने, तो उन्होंने टोटल 10 बार बजट को प्रेजेंट किया है। ठीक है, तो याद रखना मोरारजी देसाई फाइनेंस मिनिस्टर जिन्होंने इंडिया में सबसे ज़्यादा बार क्या करा है, बजट प्रेजेंट किया। और कितनी बार किया, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कितनी बार किया है, तो अभी तक वो टोटल 10 बार यानी टोटल 10 टाइम्स वो इंडिया में बजट प्रेजेंट कर चुके हैं। अब यहीं से बजट से रिलेटेड कुछ फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो बजट है वो कौन से आर्टिकल में आता है। बजट आपका आता है आर्टिकल 112 में। पूछ लिया जाता है कि बजट को और किस नाम से जाना जाता है, तो बजट को नाम जाना जाता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। बजट को एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बोलते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि बजट को कौन प्रेजेंट करता है। बजट को प्रेजेंट करने का काम होता है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर का। कहाँ प्रेजेंट किया जाता है, पार्लियामेंट में करते हैं। बजट को हर साल पार्लियामेंट में कौन प्रेजेंट करता है, फाइनेंस मिनिस्टर। कब करते हैं, किस डेट को करते हैं, तो याद रखना हर साल इसको 1 फरवरी को प्रेजेंट किया जाता है। एक्चुअल में 2016 तक इसको last working day of Feb यानी 28 फरवरी को प्रेजेंट किया जाता था। जो भी फरवरी का लास्ट वर्किंग डे होता था तब किया जाता था 2016 तक। लेकिन 2016 के बाद यानी 2017 से इसको हर साल 1 फरवरी को प्रेजेंट किया जाने लग गया। कई बार पूछ लिया जाता है कि इसको क्यों चेंज किया गया, क्यों बजट को 1 फरवरी को प्रेजेंट किया जाने लग गया, क्योंकि आप जानते हैं कि हमारा जो नया फाइनेंशियल ईयर होता है या हमारा जो अकाउंटिंग ईयर होता है वो 1 अप्रैल से शुरू हो जाता है, 31 मार्च तक चलता है नेक्स्ट ईयर। और हम 28 फरवरी को अगर बजट प्रेजेंट करेंगे तो उसको प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट करने, उस पर काम करने में टाइम लगता था, जो नए फाइनेंशियल ईयर के साथ स्टार्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता था। इसलिए क्या किया गया, इसको 1 फरवरी किया गया ताकि सफिशिएंट टाइम रहे और नए फाइनेंशियल ईयर से इस बजट को प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा सके। तो याद रखना है कि हर साल बजट को कब प्रेजेंट किया जाता है, 1 फैब जो वर्किंग डे रहेगा तब 1 फैब को होगा। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है वेरी इंपॉर्टेंट कि फादर ऑफ इंडियन बजट किसको बोला जाता है। इंडियन बजट का फादर किसको बोला जाता है, तो उनका नाम याद रखना आप, R.K. Shanmukham Chetty.
R.K. Shanmukham Chetty इनका नाम था, ठीक है। इन्होंने जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था, आप जानते हैं, ठीक है, 15 अगस्त 1947 को जब भारत आज़ाद हुआ, इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ, तो इंडिपेंडेंट होने के बाद पहली बार जो जिस फाइनेंस मिनिस्टर ने बजट प्रेजेंट किया उनका नाम था R.K. Shanmukham Chetty. इसलिए इनको फादर ऑफ इंडियन बजट भी बोला जाता है। R.K. Shanmukham Chetty ने पहली बार 26 नवंबर 1947 को इन्होंने बजट प्रेजेंट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन और भी पूछा जाता है कि पहली बार इंडिया में बजट कब प्रेजेंट हुआ था? तो फर्स्ट टाइम इंडिया में बजट प्रेजेंट हुआ था 1860 में, 1860 में। लेकिन उस टाइम पे तो इंडिया इंडिपेंडेंट नहीं था। उस टाइम पे इस बजट को प्रेजेंट किया था, उनका नाम पूछा जाता है जेम्स विल्सन। क्वेश्चन याद रखना कि फर्स्ट टाइम इंडिया में बजट किसने प्रेजेंट किया था? जेम्स विल्सन ने। कब किया? 1860 में। फिर पूछा जाता है कि लेकिन इंडिपेंडेंट होने के बाद इंडिपेंडेंस का पहला बजट किसने प्रेजेंट किया था? R.K. Shanmukham Chetty ने 26 नवंबर 1947 को, ठीक है। और ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इस बार का बजट किसने प्रेजेंट किया? तो आप जानते हैं कि इस बार का बजट कौन से फाइनेंशियल ईयर का बजट था? 2022 से 23 का बजट था। और इस बजट को प्रेजेंट किया हमारी ऑनरेबल जो फाइनेंस मिनिस्टर जिनका नाम है निर्मला सीतारमन। निर्मला सीतारमन ने इस बार के 2022-23 के बजट को प्रेजेंट किया। तो ये सारी रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए, ये बहुत बार और हर बार एग्जाम में आपसे पूछी जाती है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, who estimated the national income for first time in India? यानी जब इंडिया में नेशनल इनकम एस्टिमेट की जा रही थी तो पहली बार इंडिया की नेशनल इनकम को किसने एस्टिमेट किया? कौन से इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने पहली बार नेशनल इनकम को एस्टिमेट किया? Very important question, first time national income estimated in India by whom, question पूछा जाता है। तो उनका नाम है दादा भाई नौरोजी। पहली बार इन्होंने ही नेशनल इनकम को एस्टिमेट किया था, दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है। और जब उन्होंने उस टाइम पे नेशनल इनकम को एस्टिमेट किया था, उस टाइम पर इंडिया की जो पर कैपिटा इनकम थी वो मात्र 20 रुपये थी, ठीक है। अब यहीं से कुछ और क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब इसी के साथ साथ फर्दर और क्वेश्चन क्रिएट हो जाते हैं कि फर्स्ट साइंटिफिक एस्टिमेट किसने दिया था? यानी पहली बार तो नेशनल इनकम एस्टिमेट करी थी दादा भाई नौरोजी ने, लेकिन साइंटिफिक तरीके से यानी साइंटिफिक मेथड किसने दिया था नेशनल इनकम को निकालने का? उनका नाम था VKRV Rao, ठीक है। बट वो एस्टिमेट इतना सक्सेसफुल उनका नहीं रहा। तो फर्स्ट साइंटिफिक एस्टिमेट पूछेगा तो VKRV Rao, लेकिन अगर पूछे फर्स्ट टाइम नेशनल इनकम किसने प्रेजेंट किया तो उस केस में आपका आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा कि फर्स्ट ऑफिशियल एस्टिमेट किसने किया नेशनल इनकम का, यानी ऑफिशियल तौर पे पहली बार नेशनल इनकम को किसने तैयार किया, अटेम्प्ट किया, तो उसमें कमेटी थी जिसका नाम था नेशनल इनकम कमेटी।
पहली बार नेशनल इनकम कमेटी थी और इस कमेटी के जो हेड थे उनका नाम था professor PC Mahalanobis. Professor PC Mahalanobis थे जो कि नेशनल इनकम कमेटी के क्या थे, हेड थे। उन्होंने इस कमेटी को हेड किया था और इन्होंने पहली बार ऑफिशियल एस्टिमेट दिया, यानी ऑफिशियल तौर पे नेशनल इनकम को तैयार किया गया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि देखिए एक ही क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन आ गए। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहली हर साल नेशनल इनकम को कौन एस्टिमेट करता है? Every year national income estimated by whom? तो answer will be CSO, Central Statistical Office. याद रखना ये चेंज हो गया है। जब उस टाइम पे ये CSO बना था तो इसका नाम था सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, बट इसका नाम बदल के अब क्या कर दिया गया, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। तो आपसे एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि every year national income in India is estimated by, तो आप आंसर लिखेंगे CSO which is Central Statistical Office. ये आंसर आपका करेक्ट होगा। ठीक है, तो ये सारे आपको चीज़ें यहाँ पर याद रखनी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है when was the first 5 year plan in India started? India का जो पहला 5 ईयर प्लान है वो कब शुरू हुआ? तो आप जानते हैं कि इंडिया का पहला 5 ईयर प्लान कब शुरू हुआ, 1951 में। फिर पूछ लेता है कि ये फर्स्ट 5 ईयर प्लान का क्या पीरियड रहा, कितने टाइम तक रहा, तो ये 1951 से लेके 56 तक रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि इस 5 ईयर प्लान का, पहले 5 ईयर प्लान का जो मेन मोटिव था वो क्या था, किस पे फोकस था? एग्रीकल्चर पे फोकस था, याद रखना। फर्स्ट 5 ईयर प्लान का टारगेट क्या रखा गया था, वेरी इंपॉर्टेंट, कि पहले 5 ईयर प्लान में जो टारगेटेड ग्रोथ रेट रखा गया था कि इतना ग्रोथ रेट होना चाहिए, कितना ग्रोथ रेट टारगेट रखा गया था, 2.1%। फर्स्ट 5 ईयर प्लान में हमने अपनी कंट्री में टारगेट रखा था कि हम 2.1% ग्रोथ रेट अचीव करेंगे, बट एक्चुअल में हमने अचीव कितना किया था, 3.6। याद रखना जो फर्स्ट 5 ईयर प्लान था वो हमारा काफ़ी सक्सेसफुल 5 ईयर प्लान रहा। वहाँ पर हमने टारगेट रखा था सिर्फ 2.1% की ग्रोथ रेट का, लेकिन एक्चुअल में इंडिया में ग्रोथ रेट कितनी अचीव हुई, 3.6%। Next important question, first 5 year plan जो है वो कौन से मॉडल पर बेस्ड है, यानी जो पहला 5 ईयर प्लान बनाया गया है वो किस मॉडल के बेसिस पर बनाया गया है, उसका बेस क्या रखा गया है, तो उस मॉडल का नाम है Harrod Domar model. Very important. First 5 year plan जो बना था वो बना था हैरोड डोमर मॉडल, इस मॉडल पर बेस्ड बना था। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। फिर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इन 5 ईयर प्लान्स को कौन बनाता है, इन 5 ईयर प्लान्स को बनाने का काम किसका था, प्लानिंग कमीशन का। प्लानिंग कमीशन कब बना, 15 मार्च 1950 को बना। सेकंड 5 ईयर प्लान कब आया, 56 से आपका 61 तक, 5 साल तक चला। सेकंड 5 ईयर प्लान का किस पे फोकस था, इंडस्ट्री पे फोकस था। टोटल इंडिया में कितने 5 ईयर प्लान रहे, टोटल 12 5 ईयर प्लान रहे। लास्ट 5 ईयर प्लान कब से कब तक रहा, 2012 से 17 तक रहा।
5 ईयर प्लान को किसके साथ रिप्लेस किया गया? कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग के साथ। प्लानिंग कमीशन को किसके साथ रिप्लेस किया गया? नीति आयोग के साथ। तो आप देख रहे हैं कि क्वेश्चंस में से कितने तमाम क्वेश्चन जो है वो क्रिएट हो रहे हैं और इसी तरीके से हम अपनी तैयारी करनी है ताकि हम एक क्वेश्चन को पढ़ के बहुत सारे क्वेश्चंस की तैयारी कर सकें और कहीं से भी क्वेश्चन आए हम आसानी से उसको अटेम्प्ट कर पाएँ और बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएँ। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी एंड साथ में जो भी कुछ आपको मेरे इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा, so do like, share and subscribe my channel and also press the bell icon button to get the notification of all my upcoming videos. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।